हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेलकम फ्रेंट्स अलफ अध्यन पर विज्वल बेसिक क्लासिज में आज हम लूप के सेकंड श्टैप के और बढ़ते हैं जिसमें फॉर लूप के बाद हम बात करेंगे वाइल लूप और डू वाइल लूप के बारे में लास्ट वीडियो में हमने बात करी थी फॉर लूप से रिलेटिट कुछ प्रोग्राम्स को और आज हम डिस्कस करेंगे वाइल लूप और डू वाइल से रिलेटिट प्रोग्राम्स को तो यहां पर हम एक छोटा सा फिर से कमांड बटन ड्रो कर लेते हैं और इस सिरीज पर हम लिख लेते हैं इसके कैप्शन पर प्रेंट वन टो टैन या ट्वन टी जहां तक भी हम सिरीज को डिस्प्ले करना चाहते हैं इसके बाद हम अपना variable declare करतेंगे टॉप में dim i variable as a integer यहां पर i में हम starting ले लेते हैं 1 से और यहां पर use करेंगे do while जब तक हमारे i की value 10 तक नहीं पहुच जाती तब तक हम यहां पर print कराएंगे i की value को और print करने के बाद एक number का increment कर देंगे जैसे हमने for loop में देखा था कि हम step 1 लगा रहे थे 1 by 1 increment के लिए तो यहां पर हमें i variable में 1 by 1 का increment करना होगा उसके बाद यहां पर do while loop को बंद करने के लिए हमारा loop statement होता है कि जैसे हमारा number 10 तक पहुच जाएगा तो यह loop हमारा end हो जाएगा अब इसको हम run करा लेते हैं do while loop के बाद हम while loop को भी देखेंगे print 1 to 10 पर हम click करेंगे तो आप बाहर की तरफ देख सकते हैं 1 to 10 तक की series को आप वापिस से form का एक display बढ़ा लेते हैं font command के अंदर property से form की यहां से थोड़ा सा इसका size बढ़ाते हुए हम फिर से देख लेते हैं 1 to 10 तक की हमें series display हो रही है अब यही काम अगर हम while loop से करें तो हमें क्या करना होगा do while में से do को हटाना होगा और loop की जगे यहां पर लिखना होगा while end while end में हमारा w बड़ा हमें रखना है उसके बाद हमें run करा देना है इसको आप देखेंगे कि यहां पर same series जैसे कि अभी do while loop से हमने देखा था while loop से भी same use हो रही है तो इस तरीके से हम चाहें तो अपने programs को for loop while loop यह do while loop से कर सकते हैं अगर हम कोई भी condition को apply करना चाहते हैं तो वो condition print से उपर हम apply कर देंगे suppose हम 1 to 20 तक odd number को display करना चाहते हैं तो यहां पर print के उपर हम condition लगा देगे if i की value अगर 2 से divide होने पर not equal to 0 आती है तो यहां पर क्या होगा हमारा number display होगा यानि कि हमने यह condition जो डाल दी है और वो डाल दी है कि हमारी odd number की statement ही display हो और इसका हमने end कर दिया है यानि कि print जो होगा वो हमारे numbers अगर 2 से divisible नहीं होगे यानि कि 2 से divide नहीं होगे वो ही number हमारे display होगे तो एक से लिए के 20 तक हमने number display कराने है इस program को हमने run करा दिया है print करते हैं आप देख पाएंगे 13579 इस तरीके से series display हो रही है तो यहाँ पर आप जो भी condition apply करना चाहें print से पहले कर सकते हैं और looping concept को hopefully आप clear हो चुका है हमने दोनों concept को clear कर दिया है for loop और while loop, do while loop आज की class में हमने दो loop सीखे, last class में हमने for loop की बात करी थी आने वाले वीडियो में हम और भी related programs के बारे में सीखने वाले हैं आज की वीडियो में इतना ही, बाकी के अपडेशन के लिए आप जुड़े रहे हैं, सैल फद्धन के साथ, thank you कर दो आपियो में हमें